लेकर आते हैं ऑटो कंपनियां, क्योंकि वहीं पर सबसे ज्यादा एक्शन बनता दिखाई दिया है। आज सुबह से ही आयशर मोटर आउट परफॉर्म कर रहा है और दूसरा ऑफ कोर्स है maruti, जहां पर हमने देखा है ऑल टाइम हाईज पर ये ट्रेड होता हुआ 12,000 के लेवल्स को भी स्टॉक ने छुआ है आज। अब नए शिखर पर स्टॉक पहुंचा है और टॉप गियर में भाग रहा है। कुछ ऑफ कोर्स हमने देखा सीएलएसए की तरफ से जो रिपोर्ट आई उसका असर है, ओवरऑल डिमांड एनवायरनमेंट का भी इम्पैक्ट है। सीएनजी गाड़ियों की डिमांड तेजी से बढ़ रही है, ये सीएलएसए अपनी रिपोर्ट में कहता है। ओवरऑल वो कह रहे हैं कि आउटलुक बहुत मजबूत है, maruti लीडर है, लीडर रहेगा और उस लिहाज से स्टॉक आउट परफॉर्म करेगा। हमारे साथ MarutiSuzuki के Marketing and Sales and Senior Executive Officer shashank srivastva जुड़ गए। शशांक जी, स्वागत है आपका। I don't know आप ये सीएलएसए वाली रिपोर्ट्स आप लोगों तक पहुंचती है या नहीं, लेकिन वो सीएनजी गाड़ियों पर काफी बुलिश है और उसका वक्तव्य देकर आज maruti के शेयर पर उनकी तरफ से एक बाय कॉल आया और उन्होंने कहा है कि एक आउट परफॉर्मेंस जारी रहेगा। तो एक मुझे स्टेटस चेक दीजिए सर, सीएनजी गाड़ियां लेटेस्ट सेल्स की स्थिति क्या है? आ, इस पूरे ईवी वाले ड्रामे में सीएनजी गाड़ियां कितनी बिक रही हैं?
देखिए, सीएनजी का अगर इंडस्ट्री में टोटल पेनिट्रेशन देखा जाए तो लगभग पंद्रह फीसद है और डीजल का जो पेनिट्रेशन है वो लगभग अठारह फीसद है और ईवीज का दो अशारिया एक फीसद है, हाइब्रिड का दो अशारिया एक फीसद है और बाकी गैसोलीन है। लेकिन अगर आप MarutiSuzuki के नज़रिए से देखें तो MarutiSuzuki की जो जो फरोख्त है, जो टोटल सेल है, उसमें करीब छब्बीस फीसद गाड़ियां जो हैं सीएनजी होती हैं। इस साल ये इम्कान है कि जो जो रवा माली साल है तेईस चौबीस, उसमें MarutiSuzuki लगभग पौने पाँच लाख गाड़ियां सीएनजी की बेचेगी और अगले साल ये इसमें और ग्रोथ करके लगभग छह लाख के करीब गाड़ी फरोख्त होगी अगले माली साल चौबीस पच्चीस में।
आ, ये जो हाल ही में सरकार ने एक तो सीएनजी, सरकार ने नहीं, इन कंपनियों ने घटाए सीएनजी के दाम ढाई रुपए प्रति केजी और उसके बाद पेट्रोल डीजल का जो कट आया है उसका कुछ डिमांड इंक्वायरी पर इंपैक्ट आया क्या?
जी। जी। जी, देखिए, पहले सीएनजी की कीमतों में कुछ सूबे हैं, स्टेट्स हैं जहां पे चार रुपए की कमी हुई है, ढाई की नहीं बल्कि ज्यादातर जगह चार रुपए की कमी हुई है। और फिर गैसोलीन और डीजल की प्राइसेस अभी हाल में ही पिछले हफ्ते जो है दो रुपए कम हुई है। तो जो गैप था सीएनजी और गैसोलीन की प्राइसेस में, उसमें दो रुपए का इजाफा हुआ है। Four rupees CNG went up and two rupees later on came down and two rupees uh, diesel and petrol also came down. So gap now has increased by two rupees. और ये सीएनजी के लिए बहुत अच्छा है क्योंकि इसकी एक जो जो तेजी से जो इसमें ग्रोथ हुई है सीएनजी की, उसकी बुनियादी वजह यही है कि कॉस्ट ऑफ रनिंग कम है। और इसका मतलब कि अगर आप डीजल और पेट्रोल की गाड़ियों से आप कंपेयर करें तो कॉस्ट ऑफ रनिंग इसकी करीब दो रुपये पचास पैसे के करीब है, जबकि डीजल और पेट्रोल की साढ़े पाँच रुपए पर किलोमीटर की है। तो ये बहुत अच्छी रुझान मेरे ख्याल में रहेगा सीएनजी के लिए आगे आने वाले वक्त में।
ओके, चलिए शशांक जी, आपने सीएनजी को लेकर ये महत्वपूर्ण टिप्पणी करी।
जी।
अब आते हैं थोड़ा सा सर ईवी पर।
जी। जी।
मतलब मैं मैं खुद जिस धारणा पे काफ़ी बिलीव करता हूँ, जो आपने हाइब्रिड वर्जन लेके आया ग्रैंड विटारा का, अब तक कैसा रहा सर?
जी जी।
मतलब एक मैं तुलना तुलना जानना चाहूँगा। एक कंप्लीट ईवी को, एक पूरी ईवी गाड़ी की जो एक्सेप्टेबिलिटी थी उसको जितना टाइम लगा, उससे ज़्यादा एडॉप्टेशन बिहेवियर जो है ना, उसको ज़्यादा अपनाने का बिहेवियर मेरे को हाइब्रिड में नज़र आ रहा है। क्या ग्रैंड विटारा और उसके सेल्स नंबर यही रिफ्लेक्ट कर रहे हैं क्या?
जी। जी बिल्कुल वही रिफ्लेक्ट कर रहे हैं, जैसे आपने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया। देखिए ईवीज इस समय ईवीज पे जीएसटी पाँच फीसद लगती है, हाइब्रिड पे जीएसटी तैतालीस फीसद लगती है। उसके बावजूद उसके बावजूद हाइब्रिड और ईवी का सेल लगभग बराबर है। मैंने जैसे अभी थोड़ी देर पहले जिक्र किया कि दो अशारिया एक फीसद पेनिट्रेशन है ईवीज का भी और हाइब्रिड का भी, और उसकी एक वजह है। वजह यह है कि अभी भी जो ईवी की गाड़ियां हैं बैटरी कॉस्ट के चलते अभी भी उसका कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन थोड़ा हाई है कंपेयर्ड विद हाइब्रिड। दूसरा, और जो मुझे लगता है ज्यादा बड़ी वजह है कि एक रेंज एंग्जाइटी कंज्यूमर्स के दिमाग में है कि बैटरी कितने वक्त तक चलेगी, और वो रेंज एंग्जाइटी हाइब्रिड में नहीं होती है। तो हाइब्रिड एक तरह से बेस्ट ऑफ बोथ वर्ल्ड्स देता है, आपको किफायती रनिंग कॉस्ट भी देता है। आप देखिए ग्रैंड विटारा 28 किलोमीटर पर लीटर देती है और किफायती भी है और उसको खरीदने में भी कम कीमत लगती है। इसलिए ये दो बड़ी वजह से ईवीज का पेनिट्रेशन और हाइब्रिड का पेनिट्रेशन लगभग बराबर रहा है, और हाइब्रिड की ग्रोथ इस साल ईवी के, के, के मुकाबले बहुत ज्यादा रही।
अच्छा शशांक जी, एक चीज़ जो आप लोगों ने और नई शुरू करी, आई मीन टोयोटा के साथ आप लोगों ने हाथ मिलाया, ये आप लोगों का गठजोड़ आई मीन ग्रैंड विटारा के लिए एक वरदान से साबित हुआ।
जी।
इन्वेक्टो को आपको अगर आप देखें अच्छी तरीके से प्लेस करने में मदद मिली। अभी ये साझेदारी कहाँ तक जाएगी, कितनी दूर तक जाएगी और कौन-कौन से मॉडल जो हैं वो आप साझेदारी में, मतलब in collaboration with Tata, I mean Toyota आगे बढ़ाएंगे निकट भविष्य में?
जी देखिए, अगर आप आ, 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 अगर मुस्तकबिल करीब की बात करें तो आ, अभी इमीडिएटली तो ऐसा कोई नया मॉडल नहीं है, लेकिन मैं आपको ये जो साझेदारी है, जो शिराकतदारी टोयोटा और और, और maruti suzuki के maruti suzuki मोटर कॉरपोरेशन के दरमियान हुई है, वो एक टेक्नोलॉजी की भी साझेदारी है और कुछ हम प्रोडक्शन में भी आपस में उसके वो कर रहे हैं। लेकिन हम सेल्स और मार्केटिंग में हम कॉम्पिटिटर्स हैं, तो वहाँ पे वो हम एक दूसरे के मुकाबिल रहते हैं। और यहाँ पे इस फोरम पे मैं पूरे प्रोडक्ट के प्लान, जो हमारी हिकमत अमली है, उसके मुतल्लिक पूरा मुकम्मल यहाँ पे बयान तो नहीं कर सकता, लेकिन ये जरूर है कि ये शराकत दारी टोयोटा की और सुजुकी मोटर कॉर्पोरेशन की आगे आने वाले वक्त में और मजबूत होगी।
आ, कोई खास टाइमलाइन आप दे पाएंगे या फिर कुछ ऐसे प्रोडक्ट्स शशांक जी जो शायद टोयोटा और maruti मिलकर इन द नियर फ्यूचर, जैसे वीरू पूछ रहे थे, लॉन्च करने वाले हैं? इस पर बातचीत I am sure आप लोग कर रहे होंगे डिमांड देखकर और जो रिस्पांस मिला है ग्रैंड विटारा और दूसरी गाड़ियों को।
जी देखिए, वही मैंने आपको फरमाया कि मेरे को मुस्तकबिल के बारे में प्रोडक्ट के मुतल्लिक यहाँ पे मैं नहीं बयान कर सकता, क्योंकि हमारी एक पब्लिक लिमिटेड कंपनी है और ये प्राइस मूवमेंट, जो प्राइस मूवमेंट इंफॉर्मेशन होती है, इस वजह से मैं माजरत चाहता हूँ कि मैं इसमें कुछ बोलने में असमर्थ हूँ।
हम तो अटेम्प्ट करेंगे आपसे पूछना, वो वो ऑफ कोर्स आपका I knew आपका आपकी तरफ से यही रिस्पॉन्स आएगा।
जी
अच्छा, एसयूवी को लेकर maruti ने कहा था कि अब आप अपना यहाँ पर फुटप्रिंट और मजबूत करना चाहेंगे और वो इनफैक्ट देखा भी गया है जिस तरह की गाड़ियां आपने लॉन्च की हैं।
जी जी जी
कितना मार्केट शेयर है एफ वाई ट्वेंटी फाइव के लिए, कोई खास टारगेट जो आप अचीव करना चाहेंगे एसयूवी सेल्स में?
जी जी, आपने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया। हमारा दरअसल हदफ मार्केट के पचास फीसद हिस्सेदारी का रहता है और अगर आप देखें हैचेस में हमारा मार्केट की जो हिस्सेदारी है वो सत्तर फीसद है, वैन में चौरानवे फीसद है, सेडान में स्पेशली अगर आप एंट्री सेडान की बात करें पचपन फीसद है, एमपीवीज में इक्यावन फीसद है। लेकिन जब हम लेकिन अगर आप कुल मिला के देखें तो मार्केट शेयर हमारा पचास फीसद से कम है अभी भी, और उसकी बुनियादी वजह यह है कि एसयूवी जो एक तेजी से बढ़ता हुआ सेगमेंट है, उसमें हमारी बाजार की हिस्सेदारी अगर आप गुज़िश्ता माली साल की बात करें तो सिर्फ बारह फीसद थी। इसलिए हमने उसमें पहला तो ये कदम उठाया कि हमने नए एसयूवीज उतारे मार्केट में। हमने नई ब्रेजा, विटारा, फ्रॉन्क्स, जिमनी और उसके सेल अच्छे हुए और वही वजह है कि maruti suzuki अगर आप पहले हाफ की बात करें इस रवा माली साल चौबीस पच्चीस की तो तेईस चौबीस की, तो उसमें एच वन में नंबर वन मैन्युफैक्चरर हम बन गए एसयूवी में। लेकिन अभी भी हमारी बाजार की हिस्सेदारी हालांकि डबल हो गई है गुज़िश्ता साल से, ग्यारह से अब बाईस फीसद हो गई है, लेकिन अभी भी हमारे ओवरऑल बाजार की हिस्सेदारी पचास फीसद से कम है। इसका मतलब हमारा हदफ एसयूवी में भी अब मार्केट शेयर बढ़ाना है और पैंतीस फीसद पे अगर हम मार्केट शेयर ले आते हैं तब हमारा ओवरऑल जो मार्केट शेयर है वो पचास फीसद हो पाएगा। तो उस हदफ को हासिल करने के लिए ये अहम है कि हम जो एसयूवी सेगमेंट में है उसमें और इजाफा करें अपने मार्केट शेयर में, और वही हमारी कोशिश रहेगी आने वाले माली साल 24-25 में।
अच्छा शशांक जी, एक बात पूछूं आपसे, मेरे मेरे पास दो तीन प्रश्न हैं अभी, लेकिन एकदम से एक सवाल अभी आया, ठीक है, इन्वेक्टो, क्योंकि इन्वेक्टो का प्राइस रेंज थोड़ा सा हायर है, ठीक है ना, आई मीन 25-30 लाख के ब्रैकेट में आती है वो।
जी। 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 जी।
सेवन सीटर के पोर्टफोलियो को थोड़ा सा आप अपना और भरना चाहेंगे विद लोअर प्राइस रेंज?
देखिए, सेवन सीटर का आप बिल्कुल दुरुस्त फरमा रहे हैं। बहुत सेगमेंट एक तेजी से एक है सेगमेंट, एक तबका है कंज्यूमर्स का, तो वो सार्फिन चाहते हैं सात सात सीटर की गाड़ियां, तो उस, उस इसको हम बहुत क्लोजली स्टडी कर रहे हैं। और यहाँ ये यकीनन हम चाहते हैं कि हमारा जो पोर्टफोलियो है वो सारे सेगमेंट्स का जो कस्टमर्स के हैं, जो सार्फिन हैं, उनके उन, उन, उनको केटर कर सके, उनके लिए बन सके। लेकिन अभी हम उस पर एक तीखी नज़र बनाए हुए हैं और उसको उस पर भी हमारी तहकीक चल रही है, हम उस पर रिसर्च कर रहे हैं। और देखिए, आगे आने वाले वक्त में अगर, अगर ये मुनासिब हुआ तो ज़रूर हम चाहेंगे कि हम सारे सेगमेंट्स एड्रेस करें जो, जो अभी हमारे बाजार में
हम्म, ये सवाल अमूमन पूछे जाते हैं, इसलिए मैं ये मंच पर रख रहा हूँ शशांक जी सवाल। अच्छा सर, मिड 22 के बाद चिप्स की प्रॉब्लम ने पूरे इंडस्ट्री को काफ़ी परेशान किया और मेटल प्राइसेस ने।
जी। जी। जी।
सर यहाँ से अगले आठ महीने नौ महीने में, आई मीन तीन महीने तो निकल गए इस साल के कैलेंडर वर्ष के, क्या जो वेटिंग पीरियड्स थे वो कम होंगे?
जी। हम्म, जी।
और दूसरी बात, क्या प्राइस हाइक की ज़रूरत अब कम लगती है इस साल आपको, या या गुंजाइश है अभी?
जी, तो जहां बिल्कुल आपने सही फरमाया, जो सेमीकंडक्टर के क्राइसिस के चलते जो सप्लाई सिचुएशन थी उसमें बड़ा कंस्ट्रेंट था और इसी यही वजह थी कि जो पेंडिंग बुकिंग्स थी सिस्टम में, इंडस्ट्री में, वो काफ़ी बढ़ गई थी और वो न केवल वो बढ़ गई थी, वेटिंग पीरियड बढ़ गए थे। लेकिन जुलाई जुलाई 2023 से सप्लाई बहुत बेहतर हुई है और मुझे उम्मीद है कि अब सप्लाई के कॉन्स्ट्रेंट्स जो हैं वो काफ़ी हद तक ख़त्म हो गए हैं और आगे आने वाले वक्त भी अच्छा ही रहेगा सप्लाई के लिहाज से। और जहाँ तक उसके अगर मैं वेटिंग पीरियड के हवाले से बात करूं तो वेटिंग पीरियड अभी भी का ज़्यादातर गाड़ियों के अब कम हो गए हैं और मुझे उम्मीद है कि सप्लाई अगर इसी तरह से रुझान रहा मुस्बत तो आने वाले वक्त में जो सप्लाई है वो बेहतर होगी और वेटिंग पीरियड्स अब वो जो लंबे वेटिंग पीरियड्स थे वो शायद हमें ना दिखें। जहाँ तक आपका सवाल है कमोडिटी प्राइसेस का, बहुत अहम सवाल है क्योंकि कोई भी ऑटो ओईएम के लिए सत्तर से पिछहत्तर से सतहत्तर फीसद जो कॉस्ट है वो मटेरियल की होती है और मटेरियल कॉस्ट मशरूत होती है डिपेंडेंट होती है completely on the commodity prices. अभी पिछले दो तीन तिमाही में कमोडिटी प्राइसेस जो हैं वो थोड़ी सी बिनाइन हुई हैं, मतलब फ्लैट सी हुई हैं। और अभी अभी भी इस समय भी, हालांकि बीच में स्टील की प्राइसेस थोड़ी सी बढ़ी थी, वो भी अभी थोड़ा सा सॉफ्टन हुई हैं, लेकिन आने वाले वक्त में कोई उसकी कोई पेशगोई करना शायद मेरे लिए मुश्किल है, क्योंकि कमोडिटी प्राइसेस कई सारे पहलू हैं उस पर मशरूत रहती है। तो इसलिए मुझे आगे के मेरे को तो नहीं पता, लेकिन हाँ पिछले दो तीन तिमाही से ये सॉफ्टन हुई है। और एक चीज और मैं बताऊंगा कि हाँ इस वक्त ऐसा नहीं लग रहा है कि कॉस्ट स्ट्रक्चर कोई बहुत तेजी में कोई इतना बदलाव आया हो कि प्राइस हाइक कम करने की जरूरत पड़े, लेकिन हाँ उस पर हमें नजर बना के रखनी पड़ती है कि कमोडिटी प्राइसेस किस तरफ जाएंगी आगे।
शशांक जी, एक आखिरी सवाल, आज आपने सुना ही होगा, जेएसडब्ल्यू ग्रुप और एमजी मोटर इंडिया ने हाथ मिला लिए, वो जेवी फाइनल हो चुका है और उस मंच पर सज्जन जिंदल साहब ने कहा कि हम एक maruti मोमेंट क्रिएट करना चाहते हैं। जिस तरह का दौर 90 के दशक में maruti लेकर आया था, वैसा ही ये कुछ ईवीज में करना चाहते हैं। इनके लिए कोई खास सलाह?
जी, हमारी तो दुआएं उनके साथ में हैं और उनकी नेक ख्वाहिशें पूरी हों और ये हमारे मुल्क के लिए बहुत अच्छी बात है कि मैन्युफैक्चरर्स एक इकोसिस्टम में मदद कर रहे हैं ताकि जो हम तीसरे पोजीशन पे हैं अभी आलमी तौर पे अगर पैसेंजर व्हीकल के लिहाज से देखें और इससे और हमारा कोई इम्प्रूवमेंट हो, माशी हालत बेहतर हो, तो ये हम सब के लिए बहुत अच्छी बात है।
शशांक जी, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया आप इस बातचीत में आज इस गुफ्तगू में शामिल हुए।
शुक्रिया, thank you,
और दर्शकों से गुजारिश यही है कि अगली बार जब देखें वो cnbc Awaaz पे कि शशांक जी आज इस गुफ्तगू में होंगे ऑटो सेक्टर की, तो एक उर्दू की किताब ज़रूर लेके बैठे हैं ताकि तुरंत उसका जो
शुक्रिया मैं <laughs>
मीनिंग है वो समझ में आ सके। ऐसा लग रहा है हजरतगंज में घूम रहे हैं बहुत देर से हम, यकीन मानिए शशांक जी।
<laughs> जी, मेहरबानी, मेहरबानी जी, मशकूर मशकूर मशकूर।
<laughs> बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया आपका इस, हाँ, बहुत बहुत शुक्रिया। Have a nice day sir.